चलिए आ चुके हैं हम अपने पेज के ऊपर और आज आप लोग को बताने वाले हैं gsb के कुछ specifications के बारे में। तो सबसे पहले gsb हमारा, जिसका फुल फॉर्म होता है Granular-Sub-base, और इसकी कुछ पाँच छः सात specifications है। तो सबसे पहले आता है M D D maximum dry density, जो कि 2.305 ग्राम पर सी सी होता है। दूसरा आता है हमारा O M C optimum moisture content, ये हमारा 6.38% होता है। और उसके बाद में हमारा तीसरा आता है L N and P I. L N का फुल फॉर्म होता है लिक्विड लिमिट और पी आई का होता है प्लास्टिक लिमिट। ये होता है नॉट मोर देन 25% से जीरो सिक्स परसेंट। चौथा आता है हमारा C B C B R California bearing ratio, ये मोर देन 30% होना ही चाहिए। पांचवा आता है हमारा फील्ड डेंसिटी, जिसको एफ डी बोला जाता है, ये अंठानवे परसेंट से निन्यानवे परसेंट होना चाहिए। फिर छठा आता है हमारा मैक्सिमम साइज ऑफ एग्रीगेट, ये पचहत्तर एम एम मैक्सिमम यूज किया जाता है और ज़्यादातर यूज पचहत्तर एम एम, तिरपन एम एम और twenty six point five M M use होता है। फिर आता है सातवां हमारा मैक्सिमम लेंथ थिकनेस कितना होना चाहिए। तो देखिए I S code के हिसाब से दरअसल दो सौ पच्चीस एम एम देता है, लेकिन आजकल ज़्यादा तीन सौ एम एम भी यूज होता है। और सबसे लास्ट में हमारा आता है लेवल टॉलरेंस कितना होना चाहिए, तो प्लस में दस एम एम और माइनस में बीस एम एम, मतलब कि अगर हमारा थिकनेस बढ़ रहा है तो दस एम एम ज़्यादा बढ़ सकता है, अगर थिकनेस घट रहा है तो बीस एम एम घट सकता है, बीस एम एम तक चल जाएगा, उसके अलावा नहीं चल सकता है। तो ये हमारा कुछ specifications है।